नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम February 2022 की करंट अफेयर को पढ़ेंगे। इस महीने की जितनी भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती है वो सारी की सारी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। प्रश्नों के माध्यम से हम करंट अफेयर को पढ़ेंगे और प्रत्येक प्रश्न को डिटेल में देखेंगे, उससे संबंधित तथ्यों को पढ़ेंगे ताकि एक ही प्रश्न से जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन सकते हैं हम उनको कवर कर सकें। दोस्तों यह वीडियो इस सीरीज़ का तीसरा वीडियो है। अगर आपने पहले वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखें, डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे रखा है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे तुर्की का नया नाम क्या रखा गया है, HERMES Mission क्या है, किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा, Fintech open hacthone क्या है, इसे हाल ही में जारी किया गया है, पहली प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन कौन सी है और परम प्रवेग क्या है, इसके कमीशन की घोषणा की गई है। और भी बहुत कुछ पढ़ेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, HERMES Mission किस अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा लॉन्च किया जाएगा? ऑप्शंस हैं नासा, रोसकॉस्मोस, स्पेसएक्स या फिर इसरो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी नासा। नासा के द्वारा HERMES Mission लॉन्च किया जाएगा। कब किया जाएगा? नवंबर 2024 तक। इससे संबंधित जो प्रारंभिक डिज़ाइन है, जो भी कार्यक्रम है, उनका मूल्यांकन किया गया है हाल ही में। और इसका पूरा नाम है heliophysics environmental and radiation measurement experiment suite, ये इसका पूरा नाम है। और नासा के द्वारा इस मिशन को लॉन्च किया जाएगा। यह मिशन आर्टेमिस मिशन के साथ साथ नासा के चंद्रमा पर एक स्थायी उपस्थिति बनाने के लक्ष्य का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बनेगा। नासा द्वारा चंद्रमा पर एक स्थायी उपस्थिति बनाने का लक्ष्य रखा गया है और इस लक्ष्य को प्राप्त करने में यह मिशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। आर्टेमिस मिशन के बारे में आप जानते होंगे, ये नासा का मिशन है। इस मिशन के माध्यम से कुछ पुरुषों को और साथ ही साथ एक महिला को चांद की सतह पर उतारा जाएगा। ठीक है, नासा की बात करें तो यह अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। वॉशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय है। जो रोसकोसमोस है यह रूस की स्पेस एजेंसी है। स्पेसएक्स यूएसए की स्पेस एजेंसी है और इसके मालिक हैं एलन मस्क। इसरो हमारे अपने देश की स्पेस एजेंसी है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा परम प्रवेग क्या है? ऑप्शंस हैं सुपर कंप्यूटर, मोबाइल, सैटेलाइट या फिर टोरपीडो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी सुपर कंप्यूटर। परम प्रवेग क्या है? सुपर कंप्यूटर है। परम प्रवेग नामक सुपर कंप्यूटर को कमीशन करने की घोषणा की गई है भारतीय विज्ञान संस्थान के द्वारा और ये कहाँ पर स्थित है? बेंगलुरु में। यह राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत नवीनतम सुपर कंप्यूटर है। भारत का नवीनतम सुपर कंप्यूटर कौन सा है? परम प्रवेग, और हाल ही में इसके कमीशन की घोषणा की गई है।
परम प्रवेग सुपर कंप्यूटर में तीन दशमलव तीन पेटाफ्लॉप्स की कुल सुपर कंप्यूटिंग अक्षमता मौजूद है। एक पेटाफ्लॉप्स है जो ये दस की घात पंद्रह के बराबर होता है, दस की घात पंद्रह ऑपरेशन प्रति सेकंड के बराबर होता है। और जो परम प्रवेग सुपर कंप्यूटर है इसकी कुल क्षमता होगी तीन दशमलव तीन पेटाफ्लॉप्स, बहुत ही ज़्यादा क्षमता होगी इसकी। जो भारत का पहला सुपर कंप्यूटर था वो सी डैक के द्वारा बनाया गया था, परम आठ हज़ार। ठीक है, आप ये भी याद रखें। इस सुपर कंप्यूटर का इस्तेमाल अनुसंधान के लिए किया जाएगा। जो बड़े-बड़े सुपर कंप्यूटर्स होते हैं वो रिसर्च के लिए ही इस्तेमाल किए जाते हैं। परम प्रवेग सुपर कंप्यूटर को सी डैक के द्वारा डिज़ाइन किया गया है। सी डैक का पूरा नाम है centre for development of advanced computing. तो याद रखें, परम प्रवेग एक सुपर कंप्यूटर है और हाल ही में इसके एक मिशन की बात चल रही है। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में होयसल मंदिरों को वर्ष दो हज़ार बाईस-तेईस के विश्व विरासत सूची के लिए भारतीय नामांकन के तौर पर शामिल किया गया है। बताइए यह मंदिर किस राज्य में स्थित है? जो होयसल मंदिर है इनको विश्व विरासत सूची में शामिल करने की बात चल रही है और ये मंदिर कहाँ पर है ये प्रश्न में पूछा गया है। ऑप्शंस हैं कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी कर्नाटक। होयसल मंदिर कहाँ पर है? कर्नाटक में। इसका निर्माण बारहवीं शताब्दी में करवाया गया था। ग्यारह सौ पचास ईस्वी में होयसल राजाओं द्वारा काले शिष्ट पत्थरों के माध्यम से इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था। कहाँ पर है ये? कर्नाटक के हैलीबिड में स्थित है। जो होयसल मंदिर है यह हाइब्रिड या फिर वेसर शैली के अंतर्गत आता है। देखिए, मंदिर निर्माण की मुख्यतः तीन शैलियाँ हैं, नागर शैली, वेसर शैली और द्रविड़ शैली। जो नागर शैली है इसके माध्यम से उत्तर भारत के मंदिरों का निर्माण किया गया है। दक्षिण भारत के मंदिरों को बनाने के लिए द्रविड़ शैली का प्रयोग किया गया है और इन दोनों शैली का मिश्रण है वेसर शैली। वेसर शैली के माध्यम से मध्य भारत के मंदिरों का निर्माण किया गया है और होयसल मंदिर वेसर शैली का एक उदाहरण है, इसे आप ज़रूर याद रखें। जो द्रविड़ पद्धति है, आई मीन द्रविड़ शैली है, इसमें जो मंदिर बनाए जाते हैं उनका आकार पिरामिड के जैसा होता है, पिरामिड नुमा होता है। ठीक है, कर्नाटक के अन्य मंदिरों की बात करें तो चन्नेकेशवा मंदिर ये कर्नाटक के सोमनाथपुरा में स्थित है। इसका निर्माण नरसिम्हा तृतीय ने करवाया था बारह सौ अड़सठ ईस्वी के आसपास। और केशव मंदिर है जो ये कर्नाटक के हसनपुर जिले में बेलूर के पास स्थित है और इसका निर्माण करवाया था विष्णुवर्धन ने। तो हाल ही में किस मंदिर को विश्व विरासत स्थल के रूप में घोषित करने की बात चल रही है? होयसल मंदिर को। और ये कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक में। किस शैली में बनाया गया इसको? वेसर शैली में। ये कुछ बातें हमें ज़रूर याद रखनी है। अगला प्रश्न है, हाल ही में आए बम चक्रवात से किस देश को नुकसान पहुंचा है या फिर बम चक्रवात ने किस देश को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है?
ऑप्शंस हैं अमेरिका, फ्रांस, भारत या फिर मैक्सिको। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी कि अमेरिका। बम चक्रवात है जो ये पूर्वी अमेरिका से टकराया था और इसके केंद्र में निम्न वायु दाब था। आप सभी जानते हैं जो वायु है वो हमेशा उच्च दाब से निम्न वायु दाब की ओर गमन करती है। चक्रवात के केंद्र में निम्न वायु दाब होता है और बाहर उच्च वायु दाब होता है, तो बाहर की हवा अंदर की ओर आती है चक्रवात में। जो बम चक्रवात है इसका निर्माण तब होता है जब ठंडी वायु का द्रव्यमान गर्म वायु के द्रव्यमान से टकराता है। बम चक्रवात आमतौर पर ठंड के दौरान ही देखने को मिलते हैं क्योंकि ये चक्रवात ठंडी और गर्म हवा के मिलने से बनता है। चूँकि चक्रवात के बनने में वायुमंडलीय दाब का बहुत बड़ा रोल होता है, तो वायुमंडलीय दाब को किस में मापा जाता है? मिलीबार में मापा जाता है, आप ये भी याद रखें। ठीक है, तो बम क्या है? एक चक्रवात है और अमेरिका से टकराया है ये। अगला प्रश्न है, हाल ही में आर्थिक मामलों के विभाग द्वारा जारी आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत वन क्षेत्र वृद्धि के मामले में विश्व में किस स्थान पर है? ऑप्शंस है पहला, दूसरा, तीसरा या फिर पांचवा। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी तीसरा। भारत वन क्षेत्र वृद्धि के मामले में तीसरे स्थान पर है। भारत वन क्षेत्र के मामले में, वन क्षेत्र वृद्धि के मामले में पूरे विश्व में तीसरे स्थान पर है। भारत में वर्ष 2010 से लेकर 2020 के बीच हर साल दो लाख छियासठ हज़ार हेक्टेयर वन क्षेत्र में वृद्धि हुई है। हर साल इतनी वृद्धि होती है वन क्षेत्र में। ठीक है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 24% भाग वनों से आच्छादित है और पूरे विश्व के कुल वनों का भारत में मात्र 2% वन पाया जाता है। तो याद रखें, भारत का जितना भी भौगोलिक क्षेत्रफल है उसके 24% पर वन है और पूरे विश्व में जितने भी वन हैं उसका 2% भाग भारत में पाया जाता है। सर्वेक्षण के अनुसार सर्वाधिक वन वाले देश हैं ब्राज़ील। ब्राज़ील में अमेज़न के जंगल भी हैं जिनको पृथ्वी के फेफड़े भी बोला जाता है। कांगो, पेरू और रूस, यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में वन पाए जाते हैं। कुछ अन्य बातें कर लेते हैं। भारत में मध्य प्रदेश में सबसे अधिक वन क्षेत्र है। मध्य प्रदेश का जो भौगोलिक भाग है इसके कुल 11% भाग पर वन क्षेत्र है। याद रखें, सबसे ज़्यादा वन कहाँ पर है भारत में? मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में भारत के कुल वन क्षेत्र का, सॉरी, भारत के कुल वन क्षेत्र का है ये, मध्य प्रदेश के वन क्षेत्र का नहीं, भारत के कुल वन क्षेत्र का 11% भाग है मध्य प्रदेश में। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश का स्थान आता है जिसमें देश के कुल वन क्षेत्र का 9% भाग है।
राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के प्रतिशत के रूप में वन आवरण के मामले में कुछ राज्य इस प्रकार से हैं। मिजोरम का जो भौगोलिक क्षेत्रफल है उसके 85% पर वन है। अरुणाचल प्रदेश के 79% पर वन है, मेघालय के 76% पर और मणिपुर तथा नाग नागालैंड के 74% पर वन है। हमें यहाँ से दो बातें ज़रूर याद रखनी है। जो सबसे ज़्यादा वन है परसेंटेज के हिसाब से वो मिज़ोरम में पाए जाते हैं, मिज़ोरम में है बेसिकली। और सबसे ज़्यादा वन क्षेत्रफल के हिसाब से मध्य प्रदेश में है, ठीक है। और सबसे कम वन प्रतिशतता और क्षेत्रफल के आधार पे हरियाणा में है। तो आप इन आंकड़ों को ज़रूर याद रखें। अगला प्रश्न है, एक दिवसीय महिला क्रिकेट में बल्लेबाजों की रैंकिंग में प्रसिद्ध भारतीय खिलाड़ी मिताली राज किस स्थान पर पहुंच गई है? ऑप्शंस हैं पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, पहले स्थान पर। बल्लेबाजों की रैंकिंग में मिताली राज का स्थान पहला है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी के द्वारा महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 से पहले ये रैंकिंग जारी की गई है और इसमें पहले स्थान पर मिताली राज का है। मिताली राज के अलावा बल्लेबाज स्मृति मंधाना टॉप टेन में शामिल हैं। जो स्मृति मंधाना है, इनको हाल ही में सभी प्रारूपों में, क्रिकेट के सभी प्रारूपों में शानदार प्रदर्शन करने के लिए आईसीसी के द्वारा महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? स्मृति मंधाना को दिया गया है। बल्लेबाज हैं ये, ठीक है। मिताली राज का संबंध है जोधपुर राजस्थान से और ये टेस्ट क्रिकेट मैच में दोहरा शतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी हैं। साथ ही साथ मिताली राज भारत की पहली ऐसी महिला खिलाड़ी है जिन्होंने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 2000 या इससे ज़्यादा रन बनाए हैं। जो आईसीसी है इसकी स्थापना बेसिकली 1909 में की गई थी और इसका मुख्यालय दुबई यूएई में स्थित है और वर्तमान में इसके अध्यक्ष ग्रेग बार्कले हैं। इतनी बातें भी हमें ज़रूर याद रखनी है। जो 2022 का महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 है, ये स्थापित किया जाए, इसका आयोजन किया जाएगा न्यूजीलैंड में, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्राचीन कोरल रीफ की खोज की गई है? ऑप्शंस हैं ताहिती, मेडागास्कर, लक्षद्वीप या फिर मॉरिशस। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए ताहिती। ताहिती में खोजा गया है बहुत ही पुराना कोरल रीफ। आइए इससे संबंधित तथ्य देख लेते हैं। इसकी लंबाई दो मील है और यह गोता अभियान के दौरान खोजा गया है जो कि यूनेस्को के द्वारा शुरू किया गया था। ताहिती फ्रेंच पोलिनेशिया का सबसे बड़ा द्वीप है।
कहाँ पर स्थित है ये द्वीप? मध्य प्रशांत महासागर में। महासागर हैं चार और सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर। यहाँ पर रिंग ऑफ फायर भी स्थित है और इसमें ही सबसे ज़्यादा ज्वालामुखी उत्पन्न होते हैं। ताहिती का निर्माण भी ज्वालामुखी गतिविधियों के कारण हुआ है। कुछ अन्य बातें कर लेते हैं इससे संबंधित। यह कोरल रीफ मेसोफोटिक क्षेत्र में स्थित है, जो सबसे गहरा क्षेत्र है जहाँ तक सूर्य का प्रकाश प्रवेश कर सकता है। जो प्रवाल भित्तियाँ होती हैं इनको मूंगे की चट्टानें भी बोला जाता है और ये जीवों द्वारा छोड़े गए कैल्शियम कार्बोनेट से बनी होती हैं। ठीक है, प्रवाल कठोर संरचना वाले चूना प्रधान जीव होते हैं, इनको सिलेंट्राटा पोलिप्स भी बोला जाता है। आप ये भी याद रखें, विश्व के सर्वाधिक प्रवाल हिंद प्रशांत क्षेत्र में पाए जाते हैं, जो कि भूमध्य रेखा के 30 डिग्री तक के क्षेत्र में पाए जाते हैं। दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा तो आप इसे भी देख सकते हैं। इस वीडियो में हमने जनवरी 2022 की करंट अफेयर को डिटेल में पढ़ा था, आप इसे भी देख सकते हैं। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बंदी जीवन यानी कि ए लाइफ ऑफ कैप्टिविटी 1922 पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, किस क्रांतिकारी के द्वारा लिखी गई है? ऑप्शंस हैं भगत सिंह, सचिंद्र नाथ सान्याल, बटुकेश्वर दत्त या फिर सुखदेव। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी सचिंद्र नाथ सान्याल, इनके द्वारा लिखी गई है बंदी जीवन पुस्तक। हाल ही में उनकी अस्सीवीं पुण्यतिथि मनाई गई है, देश भर में इनको याद किया गया है। इनका जन्म तत्कालीन उत्तर पश्चिमी प्रांत के बनारस शहर में हुआ था। कब? वर्ष अठारह सौ तिरानवे को। सान्याल को वर्ष 1925 में काकोरी षड्यंत्र में कथित रूप से शामिल होने के आरोप में अंडमान की सेलुलर जेल में भेज दिया गया था और वहीं पर 7 फरवरी 1942 में इनकी मृत्यु हो गई थी। आप ये भी याद रखें, जो काकोरी षड्यंत्र केस है इसके तहत कुछ भारतीयों को फांसी की सज़ा भी दी गई थी और 9 अगस्त 1925 को इस षड्यंत्र को अंजाम दिया गया था। काकोरी यूपी में एक जगह है, वहाँ पर ट्रेन में सरकारी खजाने को लूट लिया गया था भारतीय क्रांतिकारियों के द्वारा। इसी के आरोप में 4-5 क्रांतिकारियों को फांसी की सज़ा भी दी गई थी। जो सचिंद्र नाथ सान्याल है, इन्होंने इन्होंने ही हिंदुस्तान रिपब्लिक की स्थापना की थी और इसी को हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero four को किस रॉकेट द्वारा अंतरिक्ष में स्थापित किया जाएगा? ऑप्शंस हैं P S L V C fifty two, P S L V C fifty, P S L V C twenty one या फिर G S L V B six. तो इसका सही जवाब है option A P S L V C fifty two.
आइए इसकी डिटेल देख लेते हैं। इसरो यानी कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, इसके द्वारा वर्ष 2022 का अपना पहला प्रक्षेपण mission P S L V C fifty two launch किया गया और इसके माध्यम से पृथ्वी अवलोकन उपग्रह यानी कि अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट ज़ीरो फोर को अंतरिक्ष में स्थापित किया गया। ठीक है, कहाँ पर स्थापित किया गया है? यह पाँच सौ उनतीस किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया है सूर्य तुल्यकालीन ध्रुवीय कक्षा में। ओके, जो ई ओ एस ज़ीरो फोर है यह एक रडार इमेजिंग सैटेलाइट है। पृथ्वी की निगरानी करना, पृथ्वी पर अपनी नज़रें जमाए रखना, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। अगला प्रश्न है, देविका परियोजना यानी कि River Devika Project का संबंध किस राज्य से है या फिर किस केंद्र शासित प्रदेश से है? ऑप्शंस है उत्तर प्रदेश, हरियाणा, जम्मू कश्मीर या फिर लद्दाख। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी जम्मू कश्मीर। देविका परियोजना कहाँ पर बनाई जा रही है? जम्मू कश्मीर में। केंद्र सरकार ने ये सूचना दी है कि देविका नदी परियोजना जून 2022 तक पूरी हो जाएगी और इस पर कार्य कार्य चल रहा है मार्च 2019 से। किसके द्वारा? राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के तहत इस परियोजना को बनाया जा रहा है। और किस नदी पर बनाया जा रहा है? देविका नदी पर। जो देविका नदी है यह जम्मू कश्मीर के उधमपुर ज़िले में जो पहाड़ी शुद्ध है वहाँ पर एक महादेव मंदिर है, उसके पास से निकलती है। पश्चिमी पंजाब जो कि पाकिस्तान में है वहाँ पर रावी नदी में मिल जाती है, यानी कि देविका नदी रावी नदी की एक सहायक नदी है। राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना की बात करें तो इसे वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में शुरू किया गया था और यह केंद्रीय वित्त पोषित योजना है, यानी कि इसके द्वारा जो भी परियोजना इस्टेब्लिश की जाती है उनका खर्च केंद्र सरकार उठाती है और इसका उद्देश्य है नदियों में प्रदूषण को रोकना। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। हाल ही में किस देश ने भारतीय व्यापारियों को बिना वीजा प्रवेश की अनुमति देने की घोषणा की है? ऑप्शंस है मालदीव, म्यांमार, बांग्लादेश या फिर अफगानिस्तान। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए मालदीव। मालदीव में भारतीय व्यापारी बिना वीजा के प्रवेश कर सकेंगे। मालदीव के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि यह फैसला इस महीने की पहली तारीख से लागू हो गया है, यानी कि एक February से ये फैसला लागू हो गया है। जो भी भारतीय व्यापारी हैं वो नब्बे दिन की अवधि के लिए बिना वीजा के प्रवेश कर सकते हैं मालदीव में। भारत और मालदीव के बीच इसको लेकर समझौता हुआ था सत्रह दिसंबर 2018 में और हाल ही में इसका कार्यान्वयन किया गया है। जो मालदीव है ये भी ब्रिटिश की कॉलोनी होता था। छब्बीस जुलाई 1965 को इसको आज़ादी मिली थी। अगला प्रश्न है, हाल ही में फ्रैंक वोल्टर स्टीनमेयर को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? ऑप्शन है मालदीव, जर्मनी, बांग्लादेश या फिर अफगानिस्तान। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी जर्मनी। जर्मनी के राष्ट्रपति बने हैं फ्रैंक वोल्टर स्टीनमेयर।
ये इनका दूसरा कार्यकाल होगा और वर्ष 2017 में भी यही राष्ट्रपति थे। जो जर्मनी है यहाँ पर राष्ट्रपति दो बार बन सकता है। कोप वन के बारे में आपने पढ़ा होगा, ये बर्लिन में हुआ था और बर्लिन कहाँ पर है? जर्मनी में है। आप ये भी याद रखें, जर्मनी के राष्ट्रपति के पास बहुत ही कम शक्तियाँ होती हैं, वास्तविक शक्तियाँ जर्मनी के चांसलर के पास होती हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में नीति आयोग ने किस डिजिटल भुगतान सेवा प्रदाता के सहयोग से Fintech ओपन हैकथॉन जारी किया है? ऑप्शंस हैं फ़ोनपे, भारत पे, पेटीएम या फिर पे नियर बाई। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए फ़ोनपे। आइए इसकी डिटेल देख लेते हैं। नीति आयोग फ़ोनपे के सहयोग से पहली बार सभी के लिए Fintech ओपन हैकथॉन की मेज़बानी करेगा। इन दोनों संस्थाओं को आप ज़रूर याद रखें, इन्हीं के द्वारा Fintech ओपन हैकथॉन जारी किया गया है। इसका उद्देश्य है फिनटेक पारिस्थितिकी तंत्र के लिए पथ प्रदर्शक समाधान प्रस्तुत करना। जो फिनटेक है यह इक्कीसवीं सदी में उभरते वित्तीय सेवा क्षेत्र का वर्णन करता है और वित्तीय क्षेत्र में नवाचार से संबंधित जो भी गतिविधियां होती है उन्हीं को फिनटेक नाम दिया गया है। इसमें वित्तीय साक्षरता और शिक्षा, खुदरा बैंकिंग, निवेश, यहाँ तक कि बिटकॉइन जैसी क्रिप्टो मुद्राओं में भी जो नवाचार किया जाता है वो फिनटेक कहलाता है। फिनटेक का पूरा नाम है फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी। ठीक है, अगला प्रश्न बहुत ही इंटरेस्टिंग है। प्रश्न है, तुर्की का नया नाम क्या है? ऑप्शंस है तुर्किस्तान, तुर्की रिपब्लिक, तुर्कीये या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब ऑप्शन सी होगा, यानी कि तुर्की है। तुर्की के राष्ट्रपति हैं रेसेप तैयब एर्दोगन। इनके नेतृत्व वाली तुर्की सरकार ने कहा है कि राष्ट्र का नाम तुर्की से बदलकर तुर्की कर दिया गया है और इसका उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश की छवि को सुधारना और साथ ही साथ देश के इतिहास को इसके नाम के साथ जोड़ना। ओके, तुर्की भाषा में सॉरी तुर्की की भाषा है तुर्क भाषा और इसमें तुर्की को तुर्कीये कहा जाता है। ठीक है ना, जो तुर्की नाम है यह देश की संस्कृति और सभ्यता का प्रतिनिधित्व करता है, इसलिए तुर्की के राष्ट्रपति ने फैसला लिया है कि तुर्की का नया नाम तुर्की रखा जाए। ठीक है दोस्तों, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखें। 2022 में जनवरी और February में केंद्र सरकार या फिर राज्य सरकार, इन्होंने जो भी योजनाएं शुरू की हैं वो सारी की सारी यहाँ पर डिस्कस की गई है, डिटेल में डिस्कस की गई है, तो आप इस वीडियो को भी ज़रूर देखें। अगला प्रश्न है, रमेश बाबू प्रज्ञानंद का संबंध किस खेल से है? ऑप्शंस है शतरंज, क्रिकेट, कुश्ती या फिर भाला फेंक। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए शतरंज। प्रज्ञानंद का संबंध शतरंज से है। देख लेते हैं डिटेल। भारत के शतरंज खिलाड़ी ग्रैंड मास्टर रमेश बाबू प्रज्ञानंद ने दुनिया के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी मैग्नेस कार्लसन को हरा दिया है।
इसके साथ ही वे ऐसा करने वाले दुनिया के दूसरे सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं और अब तक केवल दो भारतीयों ने ही मैग्नस कार्लसन को हराया है। और वो कौन-कौन से हैं? विश्वनाथ आनंद और दूसरे हैं हरिकृष्ण। इन दोनों ने ही मैग्नस कार्लसन को हराया है। और हाल ही में किसके द्वारा इनको हार का सामना करना पड़ा है? रमेश बाबू प्रज्ञानंद के द्वारा। तो याद रखें इनका संबंध शतरंज से है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन यानी कि RBD protein sub unit vaccine Corbevax का निर्माण किसके द्वारा किया गया है, किस कंपनी के द्वारा किया गया है? ऑप्शंस है Bharat Biotech, Serum Institute of India, Biological E Limited या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है option C Biological E Limited. इसके द्वारा बनाई गई है कॉर्बेवैक्स टीएम और यह भारत की पहली प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन है। आइए इसे भी देख लेते हैं डिटेल में। इसका निर्माण बायोलॉजिकल ई लिमिटेड के द्वारा किया गया है और हाल ही में जो कॉर्बेवैक्स टीएम है डीसीजीआई के द्वारा इसको अनुमति मिल गई है। डीसीजीआई यानी कि drug controller general of India. इसके द्वारा 12 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए आपातकालीन उपयोग के लिए इस वैक्सीन को अनुमति दी गई है और इसमें 28 दिनों में वैक्सीन लगाई जाती है, यानी कि 28 दिन के अंदर अंदर दोनों डोज लगा दी जाती हैं। ठीक है, मिशन कोविड सुरक्षा के माध्यम से जैव प्रौद्योगिकी औद्योगिक अनुसंधान सहायता परिषद यानी कि BIRAC आत्मनिर्भर भारत पैकेज 3.0 इसके तहत प्रभावी कोविड नाइन्टीन टीकों के विकास और उनकी सुरक्षा हेतु प्रतिबद्ध भी है। ठीक है ना, यहाँ पर हमें कुछ वैक्सीन के बारे में हमेशा याद रखना चाहिए। जो कोवैक्सीन है इसका निर्माण भारत बायोटेक के द्वारा किया गया है जो कि हैदराबाद में स्थित है और यह एक इनएक्टिव वैक्सीन है। कोविशील्ड का निर्माण सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने किया है, ये पुणे में स्थित है। जाइकोव-डी है जो, इसका निर्माण जाइडस कैडिला कंपनी के द्वारा किया गया है और यह पहली डीएनए आधारित वैक्सीन है। ट्रिपल डोज में आती है, यानी कि 3 डोज लगती हैं इसकी। ठीक है ना। और हाल ही में पहली रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन वाली वैक्सीन कौन सी बनी है? कार्बेवैक्स, कॉर्बेवैक्स टीएम। ठीक है दोस्तों, आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं। जनवरी 2022 में या फिर फरवरी 2022 में जो इम्पोर्टेंट नियुक्तियाँ की गई हैं वो हमने इस वीडियो में कवर की थी दूसरे वीडियो में, तो आप इसे भी ज़रूर देखें। तो दोस्तों ये है भी इस वीडियो का एंड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।